प्रदेश के हर थाने में विरांगना ओन विहील्स आरंभ किया जा रहा है जिसके तहट किसी भी प्रकार के महिला उत्पीडन को रोकने के लिए सुगमता रहेगी यह बाद डीजीपी संजे कुंडू ने कही उन्होंने बताया कि इस कारेकरम को 15 एपरिल के दिन मुख्य मंत् जिसके तहट प्रदेश के हर थाने में एक स्कूटी ख्रीदी जा रही है जिस पर एक महिला कॉंस्टेबल रहेगी जो किसी भी प्रकार के महिला उत्पीडन की सूचना मिलते ही तुरंत कारेवाई करने पहुंचेगी इस अफसर पर S.P. दिवाकर शर्मा, D.S.P. मुख्या जो है वो बनाए नौनी चोक है जाथ की डिरेक्शन से ट्रक आते हैं वहां के लिए करें जहां जहां ये जंक्शन या कंजेशन पॉइंट से उसके लिए होना बहुत जुरूरी है जिससे ट्राफिक सुचारून कई बार आर्गुमेंट में पढ़ जाते हैं लेकिन जोब क और जब ये लग जाएगा इसके परिणाम भी बड़े सुख़दार है मैं बताऊगा ओर आल जो ट्राफिक एक्शनिक 2020 में 23% कम रहे देट्स 23% कम हुई थी इंजिरी इस परसंट कम हुई थी तो इसमें काफी मदद हमको ये जो नई टेक्नोलोजी की मिली है और आप ऐसे इससे कुर्स क्राउड में ये तुर्स ट्राउड में कि प्रोब्लम मोगती थी श्युम्ला प्राफिक जान की अधने ही सुन रहे है किसके परिणा बड़े सुख़द हुए तो हम चाहते है कि पूरे राजने हो जाया तो मेरा आगए दीशी सहाँसे होगा जहाँ कॉंगा हिमाचल दस्तक वेब टीवी के लिए बिलासपुर से अनूप शर्मा बीती आदों से नाता सहिशना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है बूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए